अनार के लाल चमकीले बीच के स्वाद और स्वास्थ लाबों के बारे में आपने सुना ही होगा पर क्या आप जानते हैं कि जिन अनार के छिलकों को हम अक्सर फेक देते हैं उनमें भी काफी शक्ती शाली आंटी आक्सिडन्स मौजूद होते हैं? जी बिलकुल और ये कई बिमारियों से लड़ने में भी मदद करते हैं तो आए इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं अनार के छिलके के 5 फाइदे जिनके बारे में आपने शायद ही सुना होगा तो आपको बता दे कि अनार के छिलके जो हैं वो पेट की समस्याओं के लिए काफी लाबदायक होते हैं जी हाँ, अनार के छिलके में कई प्रकार के medicinal गुण होते हैं जैसे polyphenol extracts जो पेट की समस्याओं को दूर करने में मदद करते हैं ये किसी भी प्रकार की सूजन को कम करते हैं और पांचन क्रिया को भी कंट्रोल करते हैं तो अगर आपको पेट की समस्या है तो आप अनार के छिलके का काढ़ा बना कर दिन में 2-3 बार जरूर पीए वैं कि आप सोच सकते हैं कि अनार का छिलका जो है वो गले की खराश को भी मिटा सकता है जी हाँ, तो अगर आप अपनी गले की खराश या दर्थ को दबाईयों के बिना ठीक करना चाहें तो अनार के छिलके आपके लिए काफी फाइदेमन साबित हो सकते हैं तो आपको बता दें कि आप जो है ना इसका पाउडर गुनगुने पानी में मिलाएं और इसका गारगल करें जिससे आपकी गले की समस्या से आपको तुरंत रहत मिल सकती है अनार के छिलके का अगला फाइदा यह है कि वह आपकी रिदे को भी स्वस्त रखता है तो रोजाना इक चमच अनार के छिलके का पाउडर आप बुनगुने पानी में मिलाकर पीने से आपकी रिदे की कई जानलीवा बिमारियों से आप लड़ सकते हैं यही नहीं यह कॉलेस्टरॉल को कंट्रोल रखता है, साथ ही स्ट्रेस को घटाता है और रिदे को भी स्वस्त रखता है आईए जानकर आप हैरान रह जाएंगे कि अनार के छिलके आपकी तवचा को भी स्वस्त रखते हैं जी हाँ तो आप इसके powder में मौजूदा anti-oxidants अपनी pimples को कम करने में सहायक बनते हैं और moisturizer के रूप में भी आप इसका इस्तिमाल कर सकते हैं तो आप इसका face pack बना सकते हैं या फिर आप इसे scrub के रूप में भी उपयोग कर सकते हैं तो है ना अनार के छिलके के कई फायदे आकरी फायदा जिसके वारे में हम आपको बताने वाली हैं वो है आपके दातों के लिए जी हाँ, तो चाहे आपके मसूडों में दर्ड हो या फिर bad breath की समस्या अनार के छिलके के powder से गारगल या मसाज करने से आपके कई dental problems जो हैं वो दूर हो सकते हैं तो अगर आप इस बार अनार खाये तो इनके छिलकों को बिलकुल भी ना फेके वहीं इसे धूप पे सुखा कर इसका इस्तमाल करें और अगर आपको बाकी और जानकारी चाहिए तो आप हमारी website india.com और health cycle ज़रूर लोगण करें और हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें थाले वाद